हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मिलते हैं आज फिर से एक बहुत ही प्यारे से टॉपिक के साथ। तुलसी, वृंदा, वृंदावनी, तुलसी माता या विश्व पूजनीय, विश्व पावनी या इंग्लिश में holybasil, कई नामों से जानते हैं हम तुलसी जी को। तुलसी जी बहुत ही पूजनीय और शुभ पौधा है और ये हर घर में मिलता है तुलसी जी का पौधा। आज हम आपके साथ इनकी केयरिंग टिप्स जो हैं वो शेयर करेंगे, कैसे तुलसी जी जो है लंबे टाइम तक आपके घर में रहें, क्योंकि एक परमानेंट पौधा है तुलसी जी का। और लोगों को ये प्रॉब्लम रहती है, हमारी तुलसी जी की पत्तियां पीली हो रही हैं, हमारी तुलसी जी मुरझा रही हैं, तुलसी जी को लाओ और थोड़े से दिनों के बाद ही वो पौधा जो है मुरझा जाता है, चला जाता है। तो सारी आज प्रॉब्लम्स आपकी जो है वो सॉल्व होंगी इस वीडियो में, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। आपको बताएंगे किन चीज़ों को आप फॉलो करें, किन चीज़ों को अपनाएं जिससे कि आपकी तुलसी जी बहुत लंबे टाइम तक बहुत हेल्दी रहेंगी। देखिए तुलसी जी जो हैं वो एक बहुत ही ज़्यादा पवित्र या शुभ पौधा है। इनको घर में रखना बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है। आयुर्वेद में भी इनके गुणों का जो है बहुत बखान किया गया है, बहुत आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर है ये पौधा। तुलसी जी की पत्तियाँ, तुलसी जी की ये जो स्टेम या डालें हैं, तुलसी जी के बीज, तुलसी जी की जड़, हर चीज़ आयुर्वेद में बहुत काम आती है। इसकी चाय बनाकर लोग घर पर पीते हैं, इसका काढ़ा बनाकर भी पीते हैं, जो इम्यूनिटी स्ट्रांग करता है, हमारे शरीर में रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ाता है। तुलसी जी गुणों का भंडार है और एक बहुत ही अमूल्य धरोहर है ये हमारी पृथ्वी पर। हमारे घरों में तुलसी जी जो हैं बहुत ही अच्छी और सुंदर जब होती हैं तब हमें बहुत अच्छा लगता है कि हमारी तुलसी जी काफ़ी हेल्दी सी हैं। तो देखिए आप सबसे पहले जो है तुलसी जी की जो दो वैरायटियां हैं वो घर में रखी जाती हैं, रामा और श्यामा। कई वैरायटी इनकी आती हैं, एक वन तुलसी होती है, एक बद्री तुलसी होती है, उनको सबको आयुर्वेद में यूज़ किया जाता है। तो आप रामा या श्यामा में से कोई भी तुलसी अपने घर में लगा सकते हैं। और जब इनको आप नर्सरी से लेकर आएंगे तो एक हेल्दी सा प्लांट लेके आइए, एक उसमें कई सारी ब्रांचेज निकली हों, सिंगल एक ब्रांच ना हो। और पॉट आप बारह इंच का लेकर आइए कम से कम, और मिट्टी का गमला लेकर आइए तुलसी जी को लगाने के लिए। तुलसी जी को लगाने के लिए मिट्टी का गमला ही सबसे अच्छा रहता है। इसका क्या रीज़न है ये भी हम आपको बताएंगे। तो देखिए मिट्टी के पॉट में जो होल होता है उस पर आपको कोई गिट्टी रखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहें तो पतला कॉटन का बहुत पतला कपड़ा, जैसे कि दुपट्टा होता है, उसको छोटा सा पीस काट कर बिछा सकते हैं, जिससे कि पानी बिल्कुल भी ना रुके। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम तुलसी जी को पानी रुकने से होती है पॉट में। मिट्टी बिल्कुल भी चिकनी ना हो। जो मिट्टी हम तैयार करेंगे उसमें फोर्टी परसेंट जो है वो हमें कंपोस्ट, बर्मी कंपोस्ट और नीम खली और साथ में एक चम्मच फंगीसाइड उसको मिलाएंगे। और तीस परसेंट हमें रेत या बजरी लेनी है और तीस परसेंट गार्डन सॉइल लेनी है, जिसको मिक्स करके हम बहुत ही हेल्दी सी इनके लिए मिट्टी बनाएंगे।
बड़ा गमला इसलिए रखते हैं क्योंकि हम बार बार इनको रिपॉट नहीं करते हैं। एक बार अच्छे से गमले में हम रखेंगे, बड़े से पॉट में रखेंगे तो रूट्स को फैलने का मौका मिलेगा और प्लांट हमारा बहुत हेल्दी रहेगा। तो आपने Tulsi ji को लगाया, देखिए इनको ना ज़्यादा गर्मी पसंद है, चालीस डिग्री से ऊपर जैसे ही टेम्परेचर होता है, मई जून की गर्मी इनको बर्दाश्त से बाहर है। तो आपको इनको केवल मॉर्निंग से तीन से चार घंटे की धूप दिखानी है और इनको सेमी शेड में रखना है या ग्रीन नेट के नीचे रखना है। rainyseason में आप इनको बारिश में रखिए, बहुत हेल्दी रहेंगी, बहुत अच्छी लीव्स इनकी नई ग्रोथ हो जाएगी। और उसके अलावा आप इनको ठंड में नवंबर, दिसंबर, जनवरी तीन महीने की ठंड से इनको बहुत बचाना होता है। आप Tulsi ji को बिल्कुल शेड में रखिए, उनको धूप तो मिले पूरे दिन की, लेकिन रात में उनके ऊपर बिल्कुल भी ठंडक, ओस या कोहरा, पाला बिल्कुल भी ना गिरे। ये बहुत ही नुकसानदायक होता है Tulsi ji के लिए। Tulsi ji सॉफ्ट प्लांट है, परमानेंट है, लेकिन सॉफ्ट है। देखिए ये अगर आपके घर में एक बार अच्छे से चल गए तो बहुत लंबे टाइम तक चलते हैं। हमारे ये प्लांट जो है बहुत पुराने हैं, हम इन्हीं प्लांट से नया प्लांट तैयार करते रहते हैं। देखिए पॉट में कितने प्लांट उगे हुए हैं छोटे छोटे से, और हमारे घर से टच वुड भगवान कृपा से तुलसी बिल्कुल भी नहीं जाती हैं। तो देखिए अगर आप इस तरीके से केयर करेंगे तो आपकी तुलसी भी बहुत लंबे टाइम तक रहेंगी घर में। आप जो है सर्दियों में इनको कुछ रात में उड़ा दीजिए, कोई अच्छा बड़ा पॉलीथिन से ढक दीजिए, किसी अच्छी चादर से ढक दीजिए, जिससे कि पाला इनके ऊपर बिल्कुल भी ना गिरे। सुबह हटा दीजिए, फिर से इनको धूप लगने दीजिए। और उसके बाद आती है बात इनको हम पेस्टिसाइड कौन सा दें। पेस्टिसाइड जो है वैसे इन पर कोई पेस्ट अटैक नहीं करता है, लेकिन अगर किसी और प्लांट में आपके कीड़े लगे हुए हैं तो लग सकते हैं। तो आप केवल नीम ऑयल का ही स्प्रे करिए। नीम ऑयल को, नीम की पत्तियों को आप पानी में उबाल लीजिए, उसमें और पानी मिक्स करके उसको इनके ऊपर डाल दीजिए और कोई केमिकल पेस्टिसाइड बिल्कुल भी ना यूज करें, क्योंकि केमिकल पेस्टिसाइड आप अगर इनको चाय में यूज़ करेंगे या वैसे भी Tulsi ji पर केमिकल नहीं यूज़ करते, ना ही केमिकल फर्टिलाइज़र देते हैं। फर्टिलाइज़र में आप इनको केवल बर्मी कंपोस्ट का जो है हर तीसरे महीने पानी में डाल के भिगा के रख दीजिए और उसको नेक्स्ट डे इसमें पॉट में डाल दीजिए। एप्सम सॉल्ट एक ग्राम एक लीटर पानी में मिक्स करके इनकी लीव्स पर स्प्रे कर दीजिए और मिट्टी में डाल दीजिए, जिससे कि लीव्स जो हैं बहुत अच्छा कलर हो जाता है, ग्रीन कलर हो जाता है। उसके बाद आपको Tulsi ji को अपनी घनी बनाने के लिए जो इनके ऊपर ये लीव्स निकल रही होती हैं, ऊपर से ये चार पत्तियों को बराबर पिंच करके निकालना है। इनको आप यहाँ से इतना कट करके निकाल देंगे, Tulsi ji बहुत अच्छा शेप ले लेंगी।
और ये जो मंजरी बोलते हैं जिसको, या ये इनके बीज होते हैं, अगर आपको इनको ड्राई करना है बीज नए पौधे उगाने के लिए, बीजों से इनको उगाते हैं या फिर कुछ लोग इनको कटिंग से भी ग्रो कर लेते हैं। तो बीज आप एक छोड़ दीजिए केवल, जिसमें बीज पक जाएंगे आप उसको निकाल के रख लीजिए। ज़्यादा बीज बिल्कुल भी मत छोड़िए। ये मंजरी अगर लगी होती है तो tulsi ji पूरी ताकत अपनी इस मंजरी को, बीज को पकाने में लगा देती हैं और प्लांट हमारा जो है वो धीरे धीरे अपनी लाइफ साइकिल ख़त्म कर लेता है, यानी प्लांट जो है धीरे धीरे मरने की कगार पर आ जाता है। तो आप इनको बिल्कुल भी बड़ा ना होने दीजिए। इतना है यहाँ से इस तरीके से ये हाथ से ही निकल जाती हैं, इनको इस तरीके से निकाल दीजिए। और अगर आप ये इस तरीके से निकालते रहेंगे तो आपका प्लांट कभी भी ख़राब नहीं होगा, इनकी लाइफ और बढ़ती चली जाएगी। बिल्कुल छोटी छोटी सी ये मंजरी हो तभी आप इनको तोड़ दीजिए। अगर आपको बीज नहीं चाहिए तो प्लांट आपका बहुत हेल्दी रहेगा, बहुत स्वस्थ रहेगा। और मिट्टी का पॉट हमें इसलिए लेना है क्योंकि मिट्टी के पॉट जो है अगर पानी ज़्यादा होता है तो उसको सोख लेता है मिट्टी में, और अगर मिट्टी में पानी कम होता है तो वो जड़ों को ठंडक देता है, जो उसके अंदर पानी होता है वो ठंडक प्रदान करता है जड़ों को। तो इसलिए वो बहुत ही अच्छा पॉट रहता है किसी भी प्लांट के लिए, tulsi ji के लिए भी। तो आप इन केयरिंग टिप्स को फॉलो करें, ज़्यादा ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी ना करें प्लांट में। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक बहुत ही अच्छे से टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video.